दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Marigold plant के बारे में, यानी कि गेंदे के पौधे के बारे में। हम अपने गेंदे के पौधे से अधिक से अधिक फ्लावर्स कैसे प्राप्त करें। तो स्वागत है दोस्तों आप सभी का हमारे green pari gardening चैनल पर। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे फर्टिलाइज़र बताने वाला हूँ जिनसे हमारे गेंदे के पौधे फूलों एवं कलियों से भर जाएँगे और पौधे ग्रीन एवं हेल्दी भी रहेंगे। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, ये जो गेंदे के पौधे हैं पूरी तरीके से ग्रीन एवं हेल्दी बने हुए हैं। इन पर ढेर सारे फूल भी खिले हुए हैं। इन पर फूलों के साथ साथ ढेर सारी कलियाँ भी आई हुई हैं जो कि थोड़े ही दिनों में फूलों में बदल जाएँगी। तो दोस्तों आप भी इसी तरीके से अपने गेंदे के पौधे से अधिक से अधिक फ्लावर्स प्राप्त कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं गेंदे के पौधे की केयर के बारे में कि हमें अपने पौधे की केयर कैसे करनी है ताकि हमारे जो गेंदे के पौधे हैं वो फूलों एवं कलियों से भर जाएँ। तो दोस्तों हमें अपने गेंदे के पौधे की जो सॉइल है उसमें ओवर वाटरिंग नहीं करनी है। हमें उसमें उतना ही पानी देना है कि हमारे पौधे की जो सॉइल है उसमें नमी बनी रहे। और हमें लगभग 10 से 15 दिन बाद अपने पौधे की जो सॉइल है उसकी लगभग एक से डेढ़ इंच गहरी अच्छी तरीके से गुड़ाई कर देनी है। यहाँ पर दोस्तों मैंने गुड़ाई करने के लिए एक चाकू लिया हुआ है जिससे मैं अपने पौधे की जो सॉइल है उसकी चारों तरफ अच्छी तरीके से गुड़ाई कर दूँगा। तो दोस्तों यहाँ पर मैंने इस पौधे की जो सॉइल है उसकी अच्छी तरीके से गुड़ाई कर ली है। आपके पास जितने भी गेंदे के पौधे हैं उनकी इसी तरीके से अच्छी तरीके से गुड़ाई कर देनी है। तो चलिए दोस्तों मैं अपने इस दूसरे पौधे की जो सॉइल है उसकी भी अच्छी तरीके से गुड़ाई कर लेता हूँ। और दोस्तों हमें अपने गेंदे के पौधे को किसी ऐसी जगह पर रखना है जहाँ पर लगभग सात से आठ घंटे की धूप आती हो, क्योंकि धूप से हमारे जो गेंदे के पौधे हैं वो पूरी तरीके से ग्रो कर पाते हैं। और हमें समय समय पर फर्टिलाइज़र भी देते रहना है। तो दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं यहाँ मैंने 100 ग्राम वर्मी कंपोस्ट लिया हुआ है जिसे मैं अपने गेंदे के पौधे की जो सॉइल है उसमें यूज़ करूँगा। यहाँ पर मैंने वर्मी कंपोस्ट के साथ साथ डीएपी के कुछ दाने भी लिए हुए हैं। तो चलिए दोस्तों सबसे पहले हम जान लेते हैं कि हमें यह फर्टिलाइज़र अपने गेंदे के पौधे की जो सॉइल है उसमें कैसे यूज करना है। तो दोस्तों सबसे पहले हम इन डीएपी के दानों को अपने पौधे की जो सॉइल है उसके चारों तरफ डाल लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर आप सामने देख पा रहे हैं मैंने इन डीएपी के जो दाने हैं इनको अपने पौधे की जो सॉइल है उसके चारों तरफ डाल दिया है। तो दोस्तों आपको भी इसी तरीके से ये जो डीएपी के दाने हैं अपने पौधे की जो सॉइल है उसके चारों तरफ डाल देना है। डालने के बाद अब हम इसमें ये जो वर्मी कंपोस्ट है इसको भी डाल देते हैं। इसको भी हमें अपने पौधे के चारों तरफ डाल देना है, जिससे हमारे गेंदे के पौधे फूलों एवं कलियों से भर जाएंगे। तो दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने ये जो फर्टिलाइज़र है इसको अपने पौधे की जो सॉइल है उसमें डाल दिया है। तो दोस्तों आपको भी इसी तरीके से इस फर्टिलाइज़र को डालना है और डालने के बाद उसको हल्के हाथ से अच्छी तरीके से मिक्स कर देता हूँ। जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, मैंने अपने दोनों पौधों की जो सॉइल है जिसमें हमने इस फर्टिलाइज़र को डाला हुआ है उसमें हमने इसको अच्छी तरीके से हल्के हाथ से मिक्स कर दिया है। तो दोस्तों आपको भी इसी तरीके से इस फर्टिलाइज़र को यूज करना है। अब चलिए हम अपने गेंदे के पौधे की जो सॉइल है उसमें वाटरिंग भी कर देते हैं। जैसा कि दोस्तों आप सामने देख पा रहे हैं, यहाँ पर मैंने अपने पौधे की जो सॉइल है उसमें वाटरिंग भी कर दी है। इसी तरीके से मैं अपने इस दूसरे पौधे की जो सॉइल है उसमें वाटरिंग कर देता हूँ। तो दोस्तों आपको हमारी आज की वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट करके बताइएगा ज़रूर। हमने ये चैनल नया बनाया है, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। हम आपसे फिर मिलते हैं अगली वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you.